Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ हमारे घर में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिन्हें हमें घर में नहीं रखना चाहिए, इससे हमें आर्थिक परेशानी हो सकती है। तो चलिए जानते हैं कौन सी हैं वो चीज़ें जो हमें घर में नहीं रखनी चाहिए। वास्तु की माने तो घर में रखी चीज़ों का हमारे जीवन पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार कई बार घर में रखी हुई कुछ चीज़ों से नकारात्मक ऊर्जा का संचार होने लगता है, जो घर के लोगों को आर्थिक, मानसिक और शारीरिक तौर पर परेशान कर सकती है। दुनिया के हर व्यक्ति की कामना होती है कि उसके घर में सदैव सुख और समृद्धि बने रहे, घर का वातावरण सकारात्मक ऊर्जा से भरा हो। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में कुछ विशेष चीज़ों का होना अशुभ माना जाता है। ये चीज़ें घर में वास्तु दोष को पैदा करती हैं, जिससे घर में कलह, सेहत से जुड़ी परेशानियां और आर्थिक तंगी के अलावा अन्य तमाम तरह की समस्याएं आती हैं। ऐसी चीज़ों को घर में तुरंत ही बाहर निकाल देना चाहिए, अन्यथा ये चीज़ें आपको कंगाल बना सकती हैं। अगर आपके घर में कलह, स्वास्थ्य से जुड़ी परेशानियां और धन की तंगी शुरू हो गई है तो तुरंत अपने घर से इन चीज़ों को निकाल कर बाहर कर दें। अगर आपके घर में ये चीज़ें रहेंगी तो जल्द ही आप कंगाल हो सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कौन सी हैं वो चीज़ें जिन्हें हमें तुरंत घर से बाहर निकाल देना चाहिए। वास्तुशास्त्र के मुताबिक घर में कभी भी खराब घड़ी को नहीं रखना चाहिए। घड़ी रुक गई है तो उसे ठीक करा लीजिए। खराब घड़ी को घर से तुरंत बाहर निकाल देना चाहिए। आपके घर में रुकी हुई या खराब घड़ी है तो वह घर के वातावरण को नकारात्मक बना देती है, जिससे समस्याएं पैदा शुरू होना हो जाती हैं। मान्यता है कि घर में टूटे बर्तन नहीं रखने चाहिए। अगर आपके घर में भी टूटे बर्तन हैं तो उन्हें आज ही घर से बाहर निकाल दें। इसके अलावा अगर आपके ऑफिस में रुका हुआ पेन रखा है तो उसे भी निकाल कर फेंक दें। मान्यता है कि इससे माता लक्ष्मी नाराज होती हैं। वास्तुशास्त्र के नियमानुसार घर में कबूतर का घोंसला है तो उसे तुरंत हटा दें। घर में कबूतर का घोंसला अशुभ संकेत माना जाता है। इसके कारण घर की तरक्की रुक जाती है और घर में कलह होने लगता है। झाड़ू को हमेशा लोगों की नज़रों से बचा कर रखना चाहिए। झाड़ू लक्ष्मी जी और शुक्र का प्रतीक माना जाता है। झाड़ू को हमेशा छिपाकर सोफे या बेड के नीचे रखें। कभी भी खड़ा करके झाड़ू नहीं रखना चाहिए। झाड़ू को हमेशा अंदर से बाहर की दिशा में लगाएं। कभी भी झाड़ू बाहर से अंदर ना निकालें। ये अपनी लक्ष्मी को नज़र से बचाने का बहुत बड़े का बढ़िया तरीका माना जाता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार कांच का टूटना अशुभता का प्रतीक माना गया है। यदि आपके घर में टूटा हुआ कांच रखा है तो इसे तुरंत घर से हटा दें। टूटा हुआ कांच घर में नकारात्मक ऊर्जा को पैदा करता है और उस घर की सुख शांति संपन्नता को कम करता है।
वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में फटे पुराने कपड़े हैं तो तुरंत उन्हें घर से निकाल देना चाहिए। नियमानुसार घर में फटे पुराने कपड़े शुक्र ग्रह को कमज़ोर करते हैं, जो धन, वैभव और समृद्धि के कारक हैं। शुक्र ग्रह की मजबूती के लिए साफ सुथरे और एकदम प्रेस किए हुए कपड़े पहनने चाहिए। कई लोगों के घरों की सुंदरता को बढ़ाने के लिए कई प्रकार के पौधे लगाते हैं। इसका चलन तेज़ी से बढ़ा है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि वास्तु के हिसाब से घर या फिर गार्डन में कांटेदार पौधे नहीं लगाने चाहिए। मान्यता है कि घर में कांटेदार पौधे होने से घर के सदस्यों के जीवन में आर्थिक समस्याएँ उत्पन्न हो सकती हैं, इसलिए कभी भी घर में या गार्डन में कांटेदार पौधे ना लगाएँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मैं रोज़ नई नई वीडियो आपके लिए ला सकूं।